हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों, भारतीय रेलवे में एक प्रोडक्शन यूनिट है जिसका नाम है C L W Chittaranjan locomotive works. इसने यहाँ पर एक नया लोकोमोटिव डिज़ाइन किया है जो कि यहाँ पर लॉन्च हो चुका है और ये जो लोकोमोटिव है ये DFC कॉरिडोर पे अपना बेहद अहम रोल अदा करने वाले हैं। अब यहाँ पर ये जो WAG9 Twin locomotive निकल कर आया है जिसकी इमेजेस आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं, तो ये काफ़ी पावरफुल लोकोमोटिव है। तो इस लोकोमोटिव के ऊपर आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं और आपको बताऊँगा किस तरीके से डब्ल्यू जी ट्वेल्व को ये लोकोमोटिव टक्कर देगा और साथ ही में वेस्टर्न DFC और ईस्टर्न DFC पे किस तरीके से ये जो लोकोमोटिव है ये कारगर साबित होंगे। तो आप लोग वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं इसी तरीके की अपडेट देखना चाहते हैं, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में भी वीडियो को शेयर कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी इस अपडेट को। तो दोस्तों, आप लोगों ने नाम तो सुना ही होगा W A G twelve locomotive का। तो डब्ल्यू ए जी ट्वेल्व जो कि भारत का फ्रेट सेक्शन में सबसे पावरफुल लोकोमोटिव अभी माना जाता है, जिसकी हॉर्स पावर बारह हज़ार एच पी की है। तो यहाँ पर ये जो लोकोमोटिव है ये यहाँ पर पिछले तीन साल से अपनी सर्विस दे रहा है और यहाँ पर आप लोग सामने देख सकते हैं WAG9 Twin सेक्शन का ये जो लोकोमोटिव नया लॉन्च हुआ है, ये है आपके सामने नया डब्ल्यू ए जी नाइन जो कि यहाँ पर बारह हज़ार हॉर्स पावर के साथ लॉन्च हुआ है। सी एल डब्ल्यू ने अभी इसके बारे में कुछ खास स्पेसिफिकेशंस तो नहीं दिए हैं, लेकिन यहाँ पर बताया ये जा रहा है कि ये जो लोकोमोटिव है ये वैग ट्वेल्व को टक्कर दे सकता है। खैर, यहाँ पर अभी बात करें अगर WAG9 की, तो छः हज़ार एक सौ बाईस एच पी का लोकोमोटिव था डब्ल्यू ए जी नाइन जो कि फर्स्ट यूनिट थी। उसके बाद यहाँ पर सेकंड यूनिट यहाँ पर इंडियन रेलवे ने बनाई है और जिसका प्रोडक्शन अभी चल भी रहा है, नौ हज़ार एच पी का W A G nine H H locomotive. उसके बाद ये तीसरा यूनिट बनाया है भारतीय रेलवे ने जो कि यहाँ पर है W A G nine twin, जिसकी हॉर्स पावर बारह हज़ार एच पी की है। अब आप लोग देखेंगे तो ये लोकोमोटिव ओवरऑल डिज़ाइन में तो काफ़ी बेहतरीन दिखाई दे रहा है। अब इसके ट्रैक्टिव एफर्ट्स और बाकी की जो जानकारी है वो अभी यहाँ पर इंडियन रेलवे की तरफ से आएगी, तो इसके बारे में हम लोग बात करेंगे अगली वीडियो में। लेकिन अभी आप लोग देख लीजिए ये नया लोकोमोटिव यहाँ पर भारतीय रेलवे में आया है। अब बात करते हैं कि DFC पे इसकी स्पीड कितनी रहने वाली है। देखिए, DFC ऑलरेडी आप लोग जानते हैं बनाया गया है एक high speed rail corridor freight section के लिए। तो यहाँ पर हम लोग देखें तो इस लोकोमोटिव की मैक्स परमिसिबल स्पीड लगभग रहनी चाहिए 100 टू 120 किलोमीटर पर आवर की, क्योंकि ऑलरेडी जो अभी लोकोमोटिव आए हैं WAG9 में वो यहाँ पर 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे चलते हैं। तो यहाँ पर भारतीय रेलवे में लंबी लंबी रेलगाड़ियाँ चलाई जा रही हैं, एक ही ट्रेन में यहाँ पर दो तीन लोकोमोटिव जोड़े जा रहे हैं। तो ये ट्विन सेक्शन लोकोमोटिव यहाँ पर भारतीय रेलवे ने लाया है और लॉन्च किया है। सी एल डब्ल्यू के द्वारा यहाँ पर इसको बनाया गया है। और आइए बात करते हैं कि जो अभी रिसेंटली जो अपडेट निकल कर आई थी 600 पुशपुल लोकोमोटिव्स की, वो क्या थी। तो दोस्तों आपको बता दूं, जो 600 पुशपुल लोकोमोटिव्स की मैंने आपको अपडेट बताई थी, वो आप लोग कह सकते हैं कि उसमें से जो 100 पुशपुल लोकोमोटिव हैं वो यहाँ पर बनने वाले थे इंडियन रेलवे के पैसेंजर सेगमेंट के लिए, लेकिन यहाँ पर लगभग 500 लोकोमोटिव बनने वाले हैं फ्रेट सेक्शन के लिए, फ्रेट सेगमेंट के लिए। तो यहाँ पर आप लोग कह सकते हैं कि ऐसी ही यूनिट बनाई जाएगी WAG9 Twin जैसी, लगभग यहाँ पर 250 यूनिट्स बनेंगी पुशपुल वाली ट्विन सेक्शन लोकोमोटिव्स की, जो कि यहाँ पर इंडियन रेलवे के फ्रेट सेगमेंट में यूज़ की जाएंगी। और इस हिसाब से DFC corridor पे जब ये WAG9 Twin locomotive चलेंगे तो ये अपने ट्रैक्टिव एफर्ट, यानी जैसे कि इस पे अभी आउटपुट जो पावर दी जा रही है 12000 हॉर्स पावर की, तो इसके हिसाब से देखा जाए तो इसका ट्रैक्टिव एफर्ट भी ज़्यादा होगा अपने पुराने लोकोमोटिव से, और हो सकता है डब्ल्यू जी ट्वेल्व को ये टक्कर भी दे दे। तो यहाँ पर कह सकते हैं लंबी लंबी रेलगाड़ियों को ले जाने के लिए ये लोकोमोटिव भी सक्षम हो सकता है। बाकी जानकारी जब आएगी तो आपको बताऊंगा। अभी आप लोग देख सकते हैं किस तरीके का पूरा लोकोमोटिव है। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी ही अपडेट्स देखने के लिए, और अपने दोस्तों में भी वीडियो को जरूर से शेयर कर दीजिएगा। आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद and God bless you all.